आज मैं बनाने वाली हूँ मीठे सरवले चलो बनाते हैं हम मीठे सरवले उसके लिए हम लेंगे वन टेबल स्पून देशी गी देखो में अल्ठोनिक आया है अब हम इसके अंदर डालेंगे दोती निलाइची दोती डाल चिंग एक कोगनी डीश है कोगनी लोग बहुत इसको पसंद करते हैं और कोई महमान आए या कोई आए तो यह सरवले बनाते हैं खिलाते हैं महमान को तो चलो वही आज मैं आपके साथ रेसेपी शेर कर रही हूँ किस तरह हम बनाते हैं सरवले हम हम अच्छे से गरम क्या यह हम इस सरवले जो है और अटि भूने वे है और यह है घेऊ के कोई बनाते है गेऊ माईदा का कोई बनाता है सोजी माईदे का और मुझे घेऊ के पस प्राय करें तो अच्छा फ्लेवर दियाएगा और टेस्टी भी बनने है दो कप सरोल ले लिए तो हम एक कप के इसाब से पानी आड़ करके देखेंगे हमको ज्यादा चिप-चिपे नहीं चाहिए इसके लिए हम थोड़ा ही पानी आड़ करें गरम पानी हमने कटके दिया है हमने एक कप पानी दाला था वह इनाप नहीं था तो हमने और एक कप दालके हम उसको और पकाते हैं हम चेक करेंगे सरोले को तो रख है पक जाएंगे इसमें रोले हमने 75% उसको गलाया है अब 25% पकने के है बाकी तो उसमें हम और शक्कर एड़ करेंगे मीठा जो है आपके हिसाब सो लीजिए मैंने मैंने हाफ कप थोड़ा ज्यादा भी हूँ अब हम उसके में शक्कर एड़ करेंगे कि अब हम ड़क करें आप छोट गए चलावर्त कि जबर्दस हो गए है तरह आप हम क्या करेंगे सको इस इस मिठे सरोले में आंडे बहुत टेशिया और मज़े के लगता है तो आप मिश्कें अंदर क्या करेंगे आंडा उन्याइंग को करेंगे यह हम अंदारा में दें, इसके पर हम थोड़ी शक्कर राट करते हैं, थोड़ी इलाइची पाउडर, इसलिए क्योंकि अंडे की जो स्मेल जो है, वो नहाने चाहें, खाते वक, यह फिस तरह हम ढखेंगे, यहां दुसरी तरफ भी हम इसको दुसरा अंडा जो है, वो तोड़, इसके ओपर थोड़ी इलाइची पाउडर लेंगे, और शबकतर, इसको भी हम अच्छी से साइट से कवर करेंगे, अब हम इसको ढख कर दम देते हैं, 5 मिनट के लिए अच्छी से अंडा कूपन अचे, और सरोले भी अच्छी से अवारे बंजाने चे, तब हम इसको ढखते हैं, दम पर रखा था सारोले को यह देखिया अंडा जो एच्छे से हमारा पगदाया है देखिया अगम इसको सर्फ करेंगे देखिये एक जो है हमने डाले थे वो साथ में हुए सरोले लीचे हो गए तैयार हमारे मीठे सरोले अंडे वाले हमने सर्फ किया है नाश्ते के लिए चाय के साथ में तो जैसे कोकनी स्टाइल में डालते हैं ये खशकश है इसको इस तरह हम डालके जिसे डेकरेशन करते हैं पोट जबरदस भी लगता है खाने को मज़ा आता है आप लोग जरूर बनाए और कमेंट करें तो कोई तयार हमारी आज की डीश आप लोग जरूर बनाएं और देखिए अब बूद टेस्टी और सब में चाइब तो जबरदस बहुत जबरदस आप लोग भी जरूर बनाएं अगर मेरे रेसिपी पसन है मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें ज्यादा से ज्यादा शेयर करें कमेंट करना न भूलें फिर मिरेंगे इजी टेस्टी रेसिपी के साथ में अस्ट्राम होने को